Ranveer Hua Police Ke Hawale Suhani Ne Ki Ranveer Ki Madad. जी हाँ, पॉपुलर टीवी सीरियल sirf tum के लेटेस्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि Suhani के हॉस्पिटल से भागकर वांटेड मरीज पहुंचता है ममता हॉस्पिटल, यानी कि डॉक्टर Ranveer के हॉस्पिटल। वहीं जैसे ही Ranveer उसे देखता है तो सीधा उसके इलाज की तैयारी स्टार्ट कर देता है। इतने में Ranveer का बाकी स्टाफ उसे बहुत रोकने की कोशिश करता है और कहता है कि उसे पहले पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए, लेकिन वो किसी की बात नहीं मानता और बिना पुलिस को इन्फॉर्म किए ही पेशेंट को ऑपरेट करने लगता है। वहीं Suhani भी उस फरार पेशेंट को ढूंढते हुए ममता हॉस्पिटल पहुंचती है और जैसे ही वो Ranveer के बारे में सुनती है तो हैरान हो जाती है और किसी भी हाल में Ranveer को रोकने का प्लान बनाती है। वेल, Suhani हॉस्पिटल के अंदर घुस जाती है लेकिन Ranveer को रोक नहीं पाती। इतने में पुलिस को भी भनक लग जाती है और पुलिस पहुंच जाती है सीधा Ranveer के हॉस्पिटल। वेल, पुलिस सीधा Ranveer के ओटी में जाती है और उसे बीच में रोकती है। वहीं Ranveer पुलिस की बात नहीं मानता तो उसे भी पुलिस गिरफ्तार कर ले जाती है। वेल, Suhani ये देखकर परेशान होने लगती है और पुलिस को मनाने की कोशिश करती है, लेकिन पुलिस नहीं मानती। वहीं Suhani Ranveer के घर वालों को भी इन्फॉर्म कर देती है। वेल, क्या Suhani बचा पाएगी Ranveer की रेप्यूटेशन और उसका करियर? वेल, इस पूरी अपडेट को लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, कमेंट के जरिए हमें जरूर बताएं। साथ ही टेलीविजन से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।